Hello friends, welcome to GS analysis centre. तो डेली करंट अफेयर के सत्र में आज हम डिस्कस करेंगे 21 मई का करंट अफेयर। करंट अफेयर के साथ साथ जितने भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे सारे को डिस्कस करेंगे। साथ ही इसका PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, करंट अफेयर के अलावा टॉप 15 जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे, जो कि आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस मुक्केबाज ने 2022 का विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आगामी परीक्षाओं के लिए, इस क्वेश्चन को नोट करिए। 2022 का विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप का खिताब जीती हैं भारत की निकहत जरीन। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ठीक है, निकहत जरीन जो कि तेलंगाना राज्य से बिलोंग करती हैं। इस्तानबुल, तुर्की का एक शहर है इस्तानबुल, इस्तानबुल में इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। इसमें भारत की निकहत जरीन ने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, कितने किलोग्राम वर्ग में? इन्होंने बावन किलोग्राम वर्ग में फाइनल में थाईलैंड के जिटपोंग जुटामस को पाँच शून्य से हराकर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता और ये खिताब जीतने वाली भारत की ये पांचवी महिला बॉक्सर बन गई हैं। निकहत जरीन तेलंगाना राज्य के निजामाबाद की रहने वाली हैं। एक फैक्ट्स और ध्यान में रखिए, भारत की ही हैं एम सी मैरी कॉम जो कि मणिपुर राज्य से बिलोंग करती हैं। छह बार वर्ल्ड वुमेन्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीतने वाली ये विश्व की पहली महिला बॉक्सर हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, किस संस्था ने विश्व भर में खाद्य असुरक्षा को दूर करने के लिए 30 बिलियन डॉलर मदद की घोषणा की है? तो विश्व भर में खाद्य असुरक्षा को दूर करने के लिए हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने 30 अरब डॉलर मदद की घोषणा की है। Option B right answer. विश्व बैंक की बात करें तो देखिए इसकी स्थापना जुलाई 1944 में संयुक्त राष्ट्र के ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। वाशिंगटन डीसी में ही इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का मुख्यालय है। विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं डेविड मलपास, प्रबंध निदेशक और चीफ फाइनेंस ऑफिसर हैं अंशुला कांत, मुख्य अर्थशास्त्री हैं कार्मेन रीनहार्ट। नेक्स्ट, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में भारत प्रतिदिन कितना ठोस कचरा उत्पन्न करता है? तो देखिए हाल ही में केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने एक रिपोर्ट जारी किया है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है प्रतिदिन 1.4 लाख टन ठोस कचरा उत्पन्न करता है, जिसके सही उपयोग से सालाना तीस हजार करोड़ रुपए का राजस्व अर्जित किया जा सकता है। तो ये रिपोर्ट जारी किया है केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने और इस रिपोर्ट का नाम है circular economy in municipal solid and liquid waste. ठीक है, आवास और शहरी मामलों के मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी।
नेक्स्ट, निम्न में से किस देश ने हाल ही में 2022 ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की? तो सबसे पहले ये बात ध्यान में रखिएगा, 2022 के लिए ब्रिक्स का अध्यक्ष चीन है। तो ब्रिक्स से रिलेटेड जितने भी बैठक आयोजित किए जाएंगे 2022 में, सबकी अध्यक्षता चीन करेगा। तो हाल ही में ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता चीन ने की और इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किए भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस बैठक का आयोजन किया गया था। ब्रिक्स एक संगठन है पांच देशों का, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना की गई थी जून 2006 में। इस बार जो है 2022 में ब्रिक्स समिट का आयोजन किया जाएगा, ये चौदहवां संस्करण होगा। चीन की मेजबानी में इसका आयोजन किया जाएगा। ब्रिक्स का मुख्यालय शंघाई में है। ब्रिक्स में पांच देश हैं, बी से ब्राजील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। ठीक है, देखिए चीन की बात करें तो भारत और चीन की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है उसका नाम है मैकमोहन रेखा। चीन भारत के चार राज्यों से अपनी सीमा शेयर करता है। यह राज्य हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेश में लद्दाख से चीन की सीमा लगती है। चीन की यांगत्जे नदी ये एशिया महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। ह्वांगहो नदी जिसे पीली नदी कहा जाता है, इसे चीन का शोक कहा जाता है, बार बार बाढ़ आने के कारण। शंघाई सहयोग संगठन और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इन दोनों का मुख्यालय चीन की कैपिटल बीजिंग में है। चीन की राजधानी है बीजिंग, राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, यहाँ की संसद का नाम है नेशनल पीपुल्स कांग्रेस और करेंसी है रेनमिनबी। युआन जो आप नाम सुनते हैं करेंसी, युआन जो है रेनमिनबी का यूनिट होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व मधुमक्खी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल वर्ल्ड बी डे ये मनाया जाता है 20 मई को। ऑप्शन सी राइट आंसर। 20 मई को ही विश्व मधुमक्खी दिवस क्यों मनाया जाता है? देखिए मधुमक्खी पालन की तकनीक जनक कहा जाता है एंटोन जानसा को। आप नोट कर सकते हैं, एंटोन जानसा को मधुमक्खी पालन की तकनीक का जनक कहा जाता है। इनका जन्म हुआ था 20 मई 1734 को स्लोवेनिया में, इसीलिए इन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर हर साल 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस मनाया जाता है। 2022 का थीम है be engaged celebrating the diversity of bees and bee keeping systems, ये 2022 का थीम है। अब मई माह में जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं फटाफट रिवीजन करिए। 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, 2 मई को अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस, 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। साथ साथ में आप थीम भी नोट कर सकते हैं। 4 मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक डे, 5 मई को विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, 6 मई को अंतर्राष्ट्रीय आहार निषेध दिवस, 7 मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस, 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस, आठ मई को ही विश्व थैलीसीमिया दिवस भी मनाया जाता है। ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस, सोलह मई को विश्व कृषि पर्यटन दिवस, सोलह मई को ही भारत में राष्ट्रीय डेंगू दिवस भी मनाया जाता है। सत्रह मई को विश्व दूर संचार और सूचना समाज दिवस, अठारह मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से किस राज्य के हाई कोर्ट ने उस राज्य की मौजूदा मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना को रद्द कर दिया है? तो देखिए, दिल्ली की सरकार ने कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना लॉन्च किया था, डोर टू डोर राशन पहुंचाने के उद्देश्य से। हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया है इस योजना को, ठीक है। दिल्ली हाई कोर्ट ने ये कहा है कि इस योजना को फिर से लॉन्च किया जाए और उसमें जो केंद्र सरकार राशन जारी करती है उस राशन को इस योजना के तहत न दिया जाए, ठीक है। तो मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना ये दिल्ली की योजना है। हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट ने इस योजना को रद्द कर दिया है। देखिए, दिल्ली की बात करें तो हाल ही में मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना शुरू की गई है। इसके अलावा सरकारी स्कूलों में हॉबी हब योजना और स्कूल हेल्थ क्लिनिक कार्यक्रम शुरू किया गया है। इरादा कर लिया है हमने, ये दिल्ली का शिक्षा गीत है, इसे हाल ही में लॉन्च किया गया। गंदे पानी को रिसाइकिल करने के लिए, रिसाइकिल कर पुनः इस्तेमाल के लायक बनाने के लिए सुजलाम अभियान का दूसरा संस्करण शुरू किया गया है। भारत का पहला smart managed EV charging station Delhi में ही स्थापित किया गया है। ये सारे फैक्ट्स जो हैं दिल्ली से रिलेटेड हैं। स्मार्ट कार्ड शस्त्र लाइसेंस लॉन्च करने वाला ये भारत का पहला राज्य है। विश्व का सबसे बड़ा स्थानीय निकाय दिल्ली नगर निगम है। अंग्रेजों ने दो हज़ार, उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली को औपचारिक राजधानी घोषित की थी। 1912 में यह राजधानी बना था, लेकिन याद रखिएगा उन्नीस सौ इक्यानवे में दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी घोषित किया गया, ठीक है। और इसे केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया था एक नवंबर 1956 को। दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, डिप्टी सीएम हैं मनीष सिसोदिया, उपराज्यपाल थे अनिल बैजल, उन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। दिल्ली हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं विपिन सांघी। दिल्ली में जिलों की संख्या 11 है, लोकसभा सीट की संख्या 7, राज्यसभा सीट 3, विधानसभा सीट की संख्या 70 है और यहाँ का स्टेट बर्ड है गौरैया। नेक्स्ट, रोनोजॉय दत्ता के स्थान पर इंडिगो एयरलाइंस के नए सीईओ कौन बने हैं? तो इंडिगो एयरलाइंस के नए सीईओ बने हैं पीटर एल्बर्स। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इन्हें रोनोजॉय दत्ता के स्थान पर नियुक्त किया गया है। अभी मैंने आप सभी को बताया था हाल ही में कैंपबेल विल्सन ये एयर इंडिया के नए एमडी और सीईओ बने हैं। वहीं नटराजन चंद्रशेखरन जो कि वर्तमान में टाटा सन्स के चेयरमैन हैं, इन्हें एयर इंडिया का चेयरमैन बनाया गया है, ठीक है। इंडिगो की बात करें तो इसकी स्थापना 2005 में की गई थी, 2006 में इसका संचालन शुरू किया गया था, इसलिए इसका मुख्य रूप से स्थापना, स्थापना माना जाएगा 2006 को, याद रखिएगा, ठीक है।
मुख्यालय गुरुग्राम में है। गुरुग्राम का ही पुराना नाम गुड़गांव है, जो कि हरियाणा में है। इंडिगो के चेयरमैन है वेंकटरमनी सुमंत्रन, इनकी नियुक्ति हाल ही में की गई है। प्रबंध निदेशक हैं राहुल भाटिया और नए सीईओ बन गए हैं पीटर एल्बर्स। अब देखिए लेटेस्ट अपॉइंटमेंट की बात करें तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की नई अध्यक्ष बनी है निधि छिब्बर। भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष बने हैं संजीव बजाज। एयर इंडिया के नए एमडी और सीईओ बने हैं कैंपबेल विल्सन। आरईसी लिमिटेड के नए चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं विवेक कुमार देवांगन। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की नई चेयरमैन बनी है संगीता सिंह। इंडिगो के नए चेयरमैन हैं वेंकटरमनी सुमंत्रन। नेक्स्ट, भारत की पहली दंत स्वास्थ्य बीमा योजना किसने शुरू की है? तो देखिए हाल ही में भारत का पहला डेंटल हेल्थ बीमा योजना लॉन्च किया है PNB MetLife India insurance ने, जो कि पंजाब नेशनल बैंक का ही एक इंश्योरेंस कंपनी है पीएनबी मेट लाइफ। इसने भारत का पहला दंत स्वास्थ्य बीमा योजना लॉन्च किया है। ठीक है, पीएनबी मेट लाइफ की बात करें तो इसकी स्थापना 2001 में की गई थी, मुख्यालय मुंबई में है। लेकिन यहाँ पे ध्यान में रखिएगा जो पंजाब नेशनल बैंक है उसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे में की गई थी और उसका मुख्यालय दिल्ली में है। Punjab national bank Met Life के अध्यक्ष हैं किशोर पोनावोलू और एमडी और सीईओ हैं आशीष कुमार श्रीवास्तव। वहीं पंजाब नेशनल बैंक के एमडी और सीईओ हैं अतुल कुमार गोयल। नेक्स्ट, सैन्य और खुफिया लेखन के लिए निम्न में से किसने विलियम ई कोल्बी पुरस्कार 2022 जीता है? तो देखिए विलियम ई कोल्बी पुरस्कार जो है ये सैन्य और खुफिया पर आधारित पुस्तकों को दिया जाता है। 2022 का ये पुरस्कार दिया गया है वेस्ले मॉर्गन को। ऑप्शन बी राइट आंसर है। ठीक है, इनकी पुस्तक the hardest place the American military adrift in Afghanistan Patch Valley, इसी पुस्तक के लिए वेस्ले मॉर्गन ने 2022 का विलियम ई कोल्बी पुरस्कार जीत लिया है। विलियम ई कोल्बी पुरस्कार जो है ये अमेरिका की सैन्य अकादमी नॉर्विच यूनिवर्सिटी द्वारा दिया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना की गई थी 1999 में और पुरस्कार राशि के तहत पाँच हज़ार डॉलर की इनामी राशि दी जाती है। नेक्स्ट, नवीनतम उपन्यास ए प्लेस कॉल्ड होम के लेखक कौन है? देखिए ये उपन्यास जो है नई उपन्यास है, अगले महीने लॉन्च की जाएगी। इसकी लेखिका हैं प्रीति शेनॉय, जो कि भारत की मशहूर लेखिका हैं, उपन्यासकार हैं प्रीति शेनॉय। इन्हीं की ये पुस्तक है ए प्लेस कॉल्ड होम, जो कि अगले महीने लॉन्च की जाएगी। अब देखिए हाल ही फिलहाल की जो भी नई नई पुस्तकें लॉन्च हुई हैं इन्हें भी नोट करिए। The struggle for police reforms in India के लेखक हैं प्रकाश सिंह। चाइनीज स्पाइज के लेखक हैं रोजर फालिगोट।
पूर्वी भारत का सिख इतिहास पुस्तक के लेखक हैं Avinash Mohapatra. The magic of Mangalajodi के लेखक हैं Avinash Khemka. The boy who wrote a constitution जो कि बाबा भीमराव अंबेडकर के ऊपर आधारित है, इसके लेखक हैं Rajesh Talwar. The tiger of Dras के लेखक हैं मीना एन। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए टॉप 15 जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देख लेते हैं। आज सेट सैंतीस है। पहला क्वेश्चन, बरगद का वैज्ञानिक नाम क्या है? देखिए, बरगद ये भारत का राष्ट्रीय वृक्ष है और इसका वैज्ञानिक नाम होता है फाइकस बेंधालेंसिस। क्वेश्चन नंबर दो है, राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम कब गाया गया था? अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में सबसे पहले राष्ट्रीय गीत को गाया गया था। लेकिन यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, भारत का जो राष्ट्रगान है, राष्ट्रगान को सर्वप्रथम गाया गया था 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में। वहीं राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम गाया गया था अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में। ठीक है, राष्ट्रीय गीत है, राष्ट्रगान है जनगण मन अधिनायक जया है और जो राष्ट्रीय गीत है वो है वंदे मातरम। प्रथम हिंदी सम्मेलन किस वर्ष किया गया था? 1975 में महाराष्ट्र के नागपुर में। केंद्रीय अंग्रेजी और विदेशी भाषा संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये हैदराबाद में है। तिरंगा के बीच चक्र जो होता है किस रंग का होता है? वो नीला कलर का होता है और उसमें 24 तिलियां होती हैं। किस भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग के सम्मिलित रूप को ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग वन और राष्ट्रीय राजमार्ग टू के सम्मिलित रूप को ही ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है और इस रोड का निर्माण कराया था शेरशाह सूरी ने। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। भारत में रेडियो का प्रसारण कब आरंभ हुआ था? 1927 में। लेकिन ध्यान दीजिए, ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना 1936 में की गई थी और आगे चलकर उन्नीस सौ सत्तावन में ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी कर दिया गया था। भारत में सर्वप्रथम डाक सेवा कब प्रारंभ हुआ? अठारह सौ सैंतीस में। प्रथम भारतीय बोलती फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। ठीक है, भारत की पहली फिल्म वैसे राजा हरिश्चंद्र थी जो कि 1913 में आई थी और ये है आलम आरा, ये भारत की प्रथम बोलती फिल्म थी और ये आई थी 1931 में। भारत की प्रथम अंग्रेजी फिल्म कौन सी थी? नूर जहां। स्वतंत्र भारत की प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब लागू की गई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में। कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? आंध्र प्रदेश का। क्वेश्चन नंबर चौदह है, आनंद शिवरामन का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? इनका संबंध कथकली से है और कथकली केरल का शास्त्रीय नृत्य है। 1948 में स्थापित परमाणु ऊर्जा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? होमी जहांगीर भाभा।
अब चलिए फटाफट पिछले क्लास का क्विक रिवीजन करिए। पहला क्वेश्चन, निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल ने 18 मई 2022 को अपने पद से इस्तीफा दे दिया? ये दिल्ली के उपराज्यपाल थे अनिल बैजल, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। द लैंसेट जर्नल में प्रकाशित अध्ययन के मुताबिक 2019 में दुनिया भर में प्रदूषण से कितने लाख लोगों की मौतें हुई? 90 लाख, और इसमें सबसे अधिक मौतें भारत में हुई। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है किस देश की यात्रा करने वाले भारत के पहले राष्ट्रपति बन गए हैं? जमैका और Saint Vincent and the Grenadines जो कि कैरेबियाई देश हैं। सोमालिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? हसन शेख मोहम्मद। किस राज्य ने देश के लिए जान गंवाने वाले सैनिकों के परिवारों को मिलने वाली मुआवजा राशि को 50 लाख रुपए से बढ़ाकर 1 करोड़ कर दिया है? पंजाब ने। टेस्ट क्रिकेट में 5000 रन बनाने वाले प्रथम बांग्लादेशी खिलाड़ी कौन बने हैं? मुशफिकुर रहीम। हाल ही में किस देश ने चिटागोंग बंदरगाह के भारतीय इस्तेमाल के लिए मंजूरी दे दी है? तो ये बंदरगाह बांग्लादेश में है। केंद्रीय कैबिनेट ने जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति 2018 में संशोधन कर 20% इथेनॉल सम्मिश्रण लक्ष्य को 2030 से घटाकर कब तक कर दिया है? 2025-26। केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में भारतीय कपास परिषद का गठन किया है? सुरेश भाई कोटक की अध्यक्षता में। भारत का प्रमुख शेयर बाजार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए चेयरमैन कौन बने हैं? एस एस मुंदड़ा बने हैं। अब चलिए लास्ट क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, महावीर का जन्म कब हुआ था? तो देखिए इसका सही उत्तर था ऑप्शन नंबर बी, 540 ईसा पूर्व में महावीर का जन्म हुआ था। दूसरा क्वेश्चन था, हर्षवर्धन का शासनकाल कब से कब तक रहा? 606 ईस्वी से लेकर छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक। देखिए कुछ लोगों ने आंसर मिस्टेक से गलत कर दिया था, ध्यान रखिएगा। अब चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल की सीमा कितने राज्यों से लगती है? दूसरा क्वेश्चन है, कोलार गोल्ड फील्ड्स किस राज्य में स्थित है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।